सब्सक्राइब कीजिए Defence Squad चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट डिफेंस वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका बायोग्राफी सीरीज के एक फ्रेश एपिसोड में। हमने इस सीरीज के पिछले एपिसोड्स में आपको इंडियन आर्मी के मौजूदा चीफ जनरल बिपिन रावत और इंडियन एयरफोर्स के एकमात्र 5 स्टार रैंक वाले marshal of the air force Arjan Singh की बायोग्राफी बताई थी, जिनका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज के एपिसोड में हम बात करेंगे हिंदुस्तान के सबसे महान सैनिकों में से एक और इंडियन आर्मी के सबसे लोकप्रिय जनरल वीरों के वीर सैम बहादुर यानी field marshal sam manekshaw के बारे में। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि इसमें आपके लिए sam manekshaw द्वारा दी गई एक खास मोटिवेशनल स्पीच है और हमें पूरी उम्मीद है कि ये स्पीच आपको इंडियन आर्मी ज्वाइन करने के लिए और भी ज़्यादा मोटिवेट करेगी। So without wasting any time, let's begin. Field marshal Sam Manekshaw Indian army के उन बेहतरीन ऑफिसर्स में से एक हैं जिनकी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। सन 1971 में पाकिस्तान के साथ हुई जंग में भारत के विजय होने का जितना श्रेय सैनिकों की बहादुरी को जाता है, उतना ही सेना के इस महान जनरल की रणनीति को, जिसने सिर्फ 13 दिनों में ही पाकिस्तानी आर्मी को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया था। जनरल sam manekshaw जैसा सेना प्रमुख हिंदुस्तान तो क्या पूरी दुनिया में ढूंढने से नहीं मिलता। sam manekshaw field marshal का सर्वोच्च पद पाने वाले पहले इंडियन आर्मी ऑफिसर थे। sam manekshaw का पूरा नाम सैम हरमोजजी प्रेमजी जमशेदजी मानेकशॉ है। इनका जन्म 3 अप्रैल 1914 में पंजाब के अमृतसर में एक पारसी परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम हरमोजजी मानेकशॉ और इनकी माता का नाम हीराबाई था। इनके पिता डॉक्टर थे और sam manekshaw भी बचपन में डॉक्टर बनना चाहते थे। इन्होंने पंजाब और नैनीताल स्थित शेरवुड कॉलेज से शिक्षा प्राप्त की और कैम्ब्रिज बोर्ड के स्कूल सर्टिफिकेट परीक्षा में डिस्टिंक्शन हासिल किया। 15 साल की उम्र में इन्होंने अपने पिता से लंदन भेजे जाने के लिए आग्रह किया क्योंकि ये वहां जाकर स्त्री रोग विशेषज्ञ बनना चाहते थे, लेकिन इनके पिताजी ने ये कहकर मना कर दिया कि वे अभी छोटे हैं और लंदन जाने के लिए कुछ और समय इंतजार करें। तो उन्होंने अपने पिता से बगावत करते हुए देहरादून स्थित इंडियन मिलिट्री एकेडमी IMA के प्रवेश परीक्षा में बैठने का फैसला किया और वे इस परीक्षा में सफल भी हुए। इसके पश्चात वे 1 अक्टूबर 1932 को इंडियन मिलिट्री एकेडमी देहरादून में चयनित हुए और 4 फरवरी 1934 को एकेडमी से पास आउट होकर ब्रिटिश इंडियन आर्मी में सेकंड लेफ्टिनेंट बने और यहीं से उनके शानदार मिलिट्री कैरियर की शुरुआत हुई। sam manekshaw IMA के उस फर्स्ट बैच के कैडेट थे जिन्हें पायनियर कहा जाता है।
अब बात करते हैं इनके मिलिट्री करियर के बारे में। sam manekshaw का शानदार military career British Indian Army से प्रारंभ हुआ और उनका ये करियर लगभग पूरे 4 दशकों तक चला। दूसरे विश्व युद्ध के दौरान sam manekshaw ने 12वीं फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट के साथ बर्मा में मोर्चा संभाला और अपनी वीरता का परिचय दिया, जिसके बाद उन्हें उनकी बहादुरी के लिए सम्मानित भी किया गया। इस युद्ध के दौरान Sam Manekshaw British Indian Army में कैप्टन थे और इसी युद्ध के दौरान जापानियों का बहादुरी से मुकाबला करते हुए उनके पेट में गोलियों की बस भी लग गई थी, जिससे वे बुरी तरह से घायल हो गए थे और सबको यकीन था कि इतनी बुरी तरह से घायल होने के बाद sam manekshaw जिंदा नहीं बच पाएंगे। लेकिन डॉक्टर के पास उन्हें उपचार के लिए ले जाया गया और उपचार के बाद वे धीरे धीरे ठीक होने लगे। ब्रिटिश डिविजनल कमांडर उनकी वीरता से इतना प्रभावित हुआ था कि युद्ध भूमि में ही अपना मिलिट्री क्रॉस उतारकर उन्हें सम्मानित कर दिया था। सन 1947 में विभाजन के बाद उनकी मूल यूनिट 12वीं फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट पाकिस्तानी सेना का हिस्सा हो गई, जिसके बाद उन्हें 16वीं पंजाब रेजिमेंट में नियुक्त किया गया। इसके पश्चात उन्हें 3री बटालियन और 5वीं गोरखा राइफल में नियुक्त किया गया। 1947 और 48 के जम्मू कश्मीर अभियान के दौरान भी उन्होंने युद्ध निपुणता का परिचय दिया और एक इन्फेंट्री ब्रिगेड के नेतृत्व के बाद उन्हें महू स्थित इन्फेंट्री स्कूल का कमांडेंट बनाया गया और वे 8वीं गोरखा राइफल और 61वीं कैवलरी के कर्नल भी बने। अपने मिलिट्री करियर के दौरान उन्होंने कई महत्वपूर्ण पद संभाले। सन 1963 में उन्हें आर्मी कमांडर के पद पर नियुक्त किया गया और उन्हें पश्चिमी कमान की जिम्मेदारी सौंपी गई। सन 1964 में उन्हें ईस्टर्न आर्मी के general officer commanding in chief यानी GOC-in-C के तौर पर शिमला से कोलकाता भेजा गया। इसी दौरान उन्होंने नागालैंड से आतंकवादी गतिविधियों का सफलतापूर्वक सफाया किया, जिसके स्वरूप उन्हें सन 1968 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया और अंततः सन 1969 में उन्हें भारतीय सेना का प्रमुख बनाया गया और इसी दौरान उन्होंने सन 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध में भारतीय सेना का नेतृत्व किया। उनके शानदार राष्ट्रीय सेवा के फलस्वरूप भारत सरकार ने मानेकशॉ को सन 1972 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया और 1 जनवरी 1973 को उन्हें फील्ड मार्शल का पद दिया गया। 15 जनवरी 1973 को उन्होंने सक्रिय सेवा से संन्यास ले लिया, पर चूंकि फील्ड मार्शल कभी रिटायर नहीं होते, इसलिए वे आजीवन देश के सर्वोच्च सैन्य पद पर बने रहे। सेना से रिटायर होने के बाद field marshal sam manekshaw कई कंपनियों के बोर्ड पर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर रहे और कुछ कंपनियों के अध्यक्ष भी रहे। 27 जून 2008 को निमोनिया के कारण 94 साल की आयु में देश के इस महान सैनिक का वेलिंगटन तमिलनाडु के मिलिट्री हॉस्पिटल में निधन हो गया। Field marshal sam manekshaw सिर्फ डिफेंस एस्पिरेंट्स के लिए ही नहीं बल्कि पूरे देश के युवाओं के लिए भी एक प्रेरणा का स्रोत हैं।
उनके देश के प्रति निस्वार्थ भावना और योगदान के लिए हम उनके हमेशा ऋणी रहेंगे। हमारे बायोग्राफी सीरीज़ के इस एपिसोड के लिए इतना ही। अगर इस वीडियो को लेकर आपका कोई सुझाव या सजेशंस हो तो उसे कमेंट सेक्शन में शेयर ज़रूर करें और आप हमें हमारी सोशल नेटवर्किंग साइट्स पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हमें उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपने इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो इसे लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
Many changes have taken place, but one thing remains the same. That is your task and your duty. You are required to ensure the security of this country against any aggressor. What does that mean for you? It means that you should have to fight and fight to win. There is no room for the loser. If you lose, don't come back. You will have disgraced the country. The country won't accept you. The people of cities, towns, villages and gaons where you come from won't look at you. Even your gharwali will despise you. As I look around, I see parents, I see relations, I see friends who are looking at you with trust and pride. Make sure, gentlemen, that you don't betray their trust or their pride. May the winds of fortune blow kindly upon you, and may good luck attend all your dealings. I wish you great success. Thank you.